Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इन काले काले बीजों को देखकर आप समझ गए होंगे कि आज मैं आपके साथ कलौंजी, जिसे कि हमारे यहाँ मंगरेल कहा जाता है, इंग्लिश में इसे ब्लैक क्यूमिन सीड कहा जाता है और साथ ही साथ इसे नाइजिला सीड भी कहा जाता है, जिसका प्रयोग हम लोग ज़्यादातर सब्जी में करते हैं, सब्जी के बघार में करते हैं। कई बार हम लोग पूड़ी पराठा बनाते हैं, मठरी बनाते हैं, कचौरी बनाते हैं, तो उसके आटे में भी हम इस कलौंजी को डालते हैं। परंतु क्या आपको पता है ये छोटे-छोटे दाने वाली कलौंजी कितनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारी सेहत के लिए, हमारे सौंदर्य के लिए। जी हाँ दोस्तों, सेहत के लिए तो बहुत फ़ायदेमंद है, सौंदर्य के लिए भी मैं आपको बता दूं, यदि कलौंजी को रात भर पानी में भिगाकर पीस कर उसका पेस्ट बालों पर लगाएंगे तो सफ़ेद बालों की समस्या बिल्कुल ही दूर हो जाएगी, बालों का झड़ना रुक जाएगा। या फिर आप कलौंजी को पीस कर इसका पाउडर बना लें और उस पाउडर का भी आप हेयर पैक लगा सकते हैं दही मिक्स करके। तो बालों के लिए कलौंजी बहुत फ़ायदेमंद है, उससे कई गुना ज़्यादा हमारे सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद है। जोड़ों में दर्द होता है तो कलौंजी का तेल लगाएं। कलौंजी का तेल कैसे बनता है दोस्तों? कुछ कलौंजी को आप सरसों तेल में या तिल के तेल में या नारियल के तेल में आप पका लें। मतलब एक कटोरी अगर आप सरसों का तेल लेते हैं तो दो बड़ा चम्मच कलौंजी का तेल डालकर पका लें, उस तेल से मालिश करें, जोड़ों का दर्द ठीक होगा। एक चम्मच कलौंजी का प्रयोग करें, आप गर्म पानी में डालकर पीते हैं, जोड़ों का दर्द, Diabetes, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहेगा और बीपी के लिए भी ये बहुत अच्छा है। आयरन होता है भरपूर मात्रा में, कैल्शियम होता है, हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है कलौंजी का सेवन। तो कलौंजी का प्रयोग जरूर करें, परंतु इसकी क्वांटिटी हम लोग कम लेते हैं क्योंकि इसकी तासीर बहुत गर्म होती है और इसकी गर्म तासीर को कम करने के लिए मैं यहाँ पर इस्तेमाल करूंगी एक चम्मच सौंफ का। और जो सौंफ होती है दोस्तों, सौंफ की तासीर ठंडी होती है और सौंफ हमारे खाने के जायके को बढ़ाने के साथ ही साथ गुणों का खजाना है। सौंफ में भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है, magnesium, phosphorus, potassium, mineral, potassium जैसे मिनरल होते हैं, विटामिन ए होता है, हमारे मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। जो लोग वज़न कम करना चाहते हैं ना दोस्तों, उसे भी सौंफ और कलौंजी के पानी को ज़रूर पीना चाहिए। बहुत तेज़ी से वेट लॉस होता है, हमारे शरीर में जमे हुए फैट को बर्न करने का काम करता है सौंफ और कलौंजी का पानी। तो कैसे बनाना है? एक बड़ा ग्लास भरकर पानी लिया है। इस पानी में आपको कलौंजी को रात भर भिगाकर रखना है। सुबह उठकर इस पानी को गर्म करके छान कर पीना है। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा पित्त की शिकायत है दोस्तों, वे लोग इसमें सौंफ ज़रूर मिलाएं। सौंफ से आपको आपके शरीर को फ़ायदा भी होगा। तो एक छोटी चम्मच कलौंजी, बहुत ज़्यादा कलौंजी का इस्तेमाल नहीं करना। सौंफ आप बड़ी चम्मच भर कर भी ले सकते हैं, परंतु कलौंजी आप आधी छोटी चम्मच ही लें। अगर बहुत छोटा चम्मच है तो एक चम्मच ले सकते हैं, बड़ा चम्मच है तो आधी चम्मच कलौंजी लें, सौंफ एक बड़ा चम्मच ले लें, दोनों को मिलाकर रख दें तो इसकी जो गर्म तासीर है वो थोड़ी कम हो जाएगी और सौंफ हमारे शरीर के विषैले तत्वों को बाहर निकालता है, हमारी बॉडी को डिटॉक्स करता है। साथ ही साथ सौंफ का पानी पीने से हमारा स्ट्रेस भी कम होता है और हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है, कैलोरी को बर्न करता है, मेटाबॉलिज्म फास्ट होता है। और जिन्हें बढ़ते हुए वज़न की बहुत ज़्यादा चिंता है दोस्तों, वे सौंफ और कलौंजी का पानी ज़रूर लें। जिन्हें जोड़ों का दर्द है उन्हें कलौंजी का पानी ज़रूर पीना चाहिए, क्योंकि कलौंजी में भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है, हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है, हमारे वज़न को कम करता है और आयरन से भरपूर होती है कलौंजी। तो हीमोग्लोबिन जिनका कम है दोस्तों, उन्हें भी कलौंजी का सेवन करना चाहिए। हार्ट ब्लॉकेज में फ़ायदेमंद है, जो हार्ट पेशेंट है उन्हें भी कलौंजी का पानी ज़रूर पीना चाहिए। अस्थमा में वाले भी ले सकते हैं। साइनस से बचाता है, हेयर फॉल को रोकेगा। जितना इसका एप्लीकेशन फ़ायदेमंद है उससे कई गुना ज़्यादा कलौंजी का पानी यदि आप पीते हैं उससे भी आपके बालों का झड़ना रुक जाएगा। तो बढ़िया अच्छा उबाल आ चुका, आप देख सकते हैं। स्लो फ्लेम पर कम से कम 10 मिनट तक इसे बॉईल करें। कलौंजी और सौंफ ये दोनों बहुत ही सस्ती चीज़ें हैं, बहुत आसानी से हम लोग इसे खरीद सकते हैं और किसी भी ग्रॉसरी शॉप में दोनों चीज़ें मिल जाएंगी। कुछ दिन आप लें, कम से कम पंद्रह दिन लेकर देखें, उसके बाद मुझे कमेंट ज़रूर करें। आपको बदन दर्द, जोड़ों के दर्द, हड्डियों के दर्द से आराम मिलेगा। और बाकी मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, बीमारियाँ बताई हैं, जिन्हें जिनका हीमोग्लोबिन लेवल कम है, जो एनीमिक है, उन्हें भी इसे ज़रूर लेना चाहिए। कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है। तो ये जो एक ऐसा बीज है दोस्तों, कलौंजी का बीज ऐसा बीज है जिसका कंजप्शन भी कर सकते हैं आप, इसका एप्लीकेशन भी कर सकते हैं और एक्ने और पिंपल्स की समस्या से भी राहत मिलेगी इस पानी को आप पिएंगे। आप चाहें तो इसमें शहद डाल सकते हैं दोस्तों, जिन्हें बहुत ज़्यादा वात और कफ की परेशानी है वे शहद ज़रूर डालें दोस्तों। और जो डायबिटिक हैं वे शहद ना डालें। जो वात और कफ के रोगी हैं वे इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं। ठंड के मौसम में गुड़ भी बहुत फ़ायदेमंद होता है, थोड़ा सा गुड़ डालें। जो वज़न कम करना चाहते हैं, जो डायबिटिक पेशेंट हैं, वे गुड़ का भी प्रयोग ना करें। और इस ड्रिंक को थोड़ा गरम-गरम ही पिएं, बहुत ही फ़ायदेमंद है ये और आपको खुद को इसका असर दिखाई देगा। बहुत ही गुणकारी औषधि है कलौंजी, सौंदर्य के लिए भी और हमारे स्वास्थ्य के लिए भी। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों? वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, कलौंजी का तेल जरूर बनाएं, जोड़ों की मालिश जरूर करें, जोड़ों के दर्द से राहत दिलाता है कलौंजी का तेल। खाने में भरपूर इस्तेमाल करें, सब्जी के बघार में भी आप कलौंजी के इंटेक को जरूर बढ़ाएं। खासकर ठंड के मौसम में आप कलौंजी के इन बीजों का इस्तेमाल भरपूर करें। आपके स्वास्थ्य के लिए, आपके सौंदर्य के लिए बहुत ही लाभकारी ये कलौंजी।